नमस्कार दोस्तों, आ, तो जैसा अभी हम डिस्कशन कर रहे हैं डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पर, तो आइए इस वीडियो में बात करते हैं clustered indexing की, जो भी एक इंडेक्सिंग का टाइप है, और समझते हैं कि clustered indexing का क्या बेसिक कंसेप्ट है और कैसे ये थोड़ा सा डिफरेंट है फ्रॉम प्राइमरी इंडेक्सिंग। तो आइए समझते हैं कि clustered indexing क्या है। देखिए, clustered indexing भी कुछ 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 हद तक आप बोल सकते हैं कि प्राइमरी इंडेक्सिंग की तरह है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, because देखिए मेन फाइल जहाँ जो है जिसकी हम एक्चुअली सॉर्टिंग या जिसकी हम एक्चुअली इंडेक्सिंग करते हैं वो यहाँ पर भी सॉर्टेड है। तो एक बात समझिएगा कि अगेन मेन फाइल दो ही सिनेरियो हो सकते हैं, या तो वो सॉर्टेड होगी या तो वो अनसॉर्टेड होगी। और clustered indexing भी सिर्फ किस सिनेरियोज को कवर कर सकता है जहां पे मेन फाइल सॉर्टेड हो। ठीक, तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट याद रखना है कि मेन फाइल जो है वो हमारा सॉर्टेड है, बट एक बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि now it is sorted on a non key field. जी हाँ, तो पहला मेजर डिफरेंस क्या है, इससे पहले जो टाइप हमने पढ़ा था which is primary indexing, उसको बोलते भी प्राइमरी इंडेक्सिंग इसीलिए थे क्योंकि जो सॉर्टेड फाइल होती थी that is according to primary key. But यहां पर आप देख रहे हैं, इसलिए मैंने शॉर्ट में लिख दिया नॉन की, तो जो मेन फाइल है वो सॉर्टेड तो है बट वो की के नहीं किसी नॉन की एट्रीब्यूट के रेस्पेक्ट में सॉर्टेड होगी। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अगर स्टूडेंट नाम की कोई हमारे पास टेबल है जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट का रिकॉर्ड है, तो लाइक अगर उसका प्राइमरी की स्टूडेंट रोल नंबर है तो रोल नंबर के अकॉर्डिंग अगर आप सॉर्ट करते हैं मेन फाइल को तो वहां पर प्राइमरी इंडेक्सिंग एप्लीकेबल हो सकती है अगर रोल नंबर के थ्रू आप सर्च करना चाहते हैं। बट इस बात को समझिएगा कि हर बार यूनिक वैल्यू के थ्रू सर्च करें ऐसा जरूरी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगेन अगर कोई क्लास है, अगर पूरे कॉलेज का या स्कूल का डेटा हमारे पास है और हम रोल नंबर से नहीं हम क्लास के बच्चों के हिसाब से सर्च करना चाहते हैं, किस क्लास के स्टूडेंट्स हैं किस क्लास के स्टूडेंट्स हैं इस तरह से, या फिर हम एज के अकॉर्डिंग सर्च कर सकते हैं या फिर हाउसेस के अकॉर्डिंग सर्च करना चाहें, तो कभी कभी रियल टाइम सिनेरियो में ऐसी कंडीशन आ सकती है कि आप की नहीं किसी नॉन की एट्रीब्यूट के अकॉर्डिंग सर्च करना चाहते हैं, उस केस में प्राइमरी इंडेक्सिंग आपके काम नहीं आती और वहां पे हम इस्तेमाल करते हैं clustered indexing का। तो क्लस्टर्ड में जैसा आप देख रहे हैं कि मेन फाइल को हम सॉर्ट करते हैं किसी नॉन की एट्रीब्यूट के अकॉर्डिंग। अब इसमें कुछ समस्या आ सकती है दोस्तों, तो जैसा आप देख रहे हैं क्या नॉन की फील्ड या नॉन की एट्रीब्यूट अगर है तो उसकी वैल्यू रिपीट हो सकती है? जी बिल्कुल हो सकती है। ये रेस्ट्रिक्शन सिर्फ की एट्रीब्यूट पे हम लगाते हैं कि वैल्यू यूनिक या डिस्टिंक्ट होनी चाहिए, बट यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बहुत सारी वैल्यू रिपीट मैंने किया हुआ है। तो उस केस में एक बात बड़ी कंफ्यूजन हमको करती है, कंफ्यूज कर देती है क्या कि इंडेक्स फाइल में कितनी एंट्रीज होंगी। देखिए इंडेक्स फाइल अगेन सॉर्टेड है, उसका स्ट्रक्चर सेम होगा, तो इसका जवाब आपको यहां से लिखा मिलेगा जो बोलता है there will be one entry for each unique value of non key attribute. जी हाँ, इसका मतलब क्या है, देखिए अगर वन देखिए दो बार रिपीट हो रहा है तो हर वैल्यू को आप एंट्री दोगे तो आपको कुछ फायदा होगा नहीं। और एक और बात हमें समझनी है बहुत इंपॉर्टेंट, क्या कि जैसा मैं पहले बात कर चुका हूं, एक ब्लॉक के अंदर बहुत सारे रिकॉर्ड्स होते हैं और हर किसी वैल्यू के लिए या हर किसी रिकॉर्ड के लिए आप एंट्री दोगे तो that will be a waste of time, because ज़्यादा मुश्किल काम क्या है, एक्चुअली उस रिकॉर्ड तक पहुंच जाना, उस ब्लॉक तक पहुंचना, और उस ब्लॉक के अंदर रिकॉर्ड तक पहुंचना कोई इतना मुश्किल काम नहीं होता, because number एक ब्लॉक के अंदर रिकॉर्ड्स तादाद में, संख्या में थोड़े कम होते हैं। तो अब हम एक काम करते हैं क्या कि जितनी भी यूनिक वैल्यू होती हैं हर एक यूनिक वैल्यू को एंट्री देते हैं कहां पे, इंडेक्स फाइल में। तो एक देखिए बहुत ही अच्छा तरीका है इंडेक्सिंग करने का कि जहां पर अब देखिए प्राइमरी इंडेक्सिंग में हम क्या करते थे, ब्लॉक के हिसाब से एंट्री करते थे कि हर ब्लॉक की एक वैल्यू, बट यहां पर कभी कभी ऐसा हो सकता है कि किसी ब्लॉक की एक भी वैल्यू का एंट्री नहीं मिले और किसी ब्लॉक की एक से ज्यादा वैल्यू का एंट्री मिले। ऐसा क्यों? क्योंकि अभी मैं ब्लॉक पे कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर रहा हूं, हम कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं कि इस पे यूनिक वैल्यू पे। तो मान लीजिए वन पहला हमें वैल्यू मिला तो वन को मैं एंट्री दी, और अगेन वन किस ब्लॉक वन किस ब्लॉक के बेस एड्रेस को पॉइंट करेगा, जिस ब्लॉक में वन पहली बार आया। तो मान लीजिए यहाँ पे वन पहली बार आया तो वन इसको पॉइंट करने वाला है। अगला यूनिक वैल्यू हमको क्या मिला, टू। क्या टू भी पहले ही ब्लॉक में आया? जी हाँ, तो टू भी जाके उसी ब्लॉक के बेस वैल्यू को पॉइंट करेगा। लेकिन एक वैल्यू को सिर्फ एक ही बार पॉइंट करते हैं, अगर उसकी वैल्यू रिपीट भी हो रही है तो उसको दोबारा पॉइंट करने की जरूरत नहीं है। अगेन ऐसा मैं क्यों कर पा रहा हूं, ये बात समझना जरूरी है, क्योंकि मेन फाइल अब भी सॉर्टेड है। तो अगर मैं आपको पहले वन तक पॉइंट कर रहा हूं तो मुझे बात मालूम है कि पहले वन के बाद ही बाकी के सारे वन आने वाले हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप समझिएगा। अगर मेन फाइल अनसॉर्टेड होती तो सिर्फ एक वैल्यू को पॉइंट करके आपका काम नहीं चलना था। वो क्यों? क्योंकि बाकी के वन उस वन से पहले और बाद में कहीं भी हो सकते थे। मुझे लगता है कि आपको समझ आ रही है बात। तो मान लीजिए अभी हमको पॉइंट करना है थ्री, तो देखिए फिर ढूंढिएगा कि तीन पहली बार कहां पे आया, तीन पहली बार फर्स्ट ब्लॉक में आया, तो अगेन थ्री को पॉइंट करेंगे उस ब्लॉक के बेस वैल्यू पे, बेस एड्रेस पे जहां पे तीन पहली बार आ रहा है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर फर्स्ट ब्लॉक को ही कितने एक्सेस मिल गए, तीन से ज्यादा एक्सेस मिल रहे हैं। और मान लीजिए मैं थोड़ा सा अगर चेंज करता हूं, मान लीजिए चार के बजाय यहाँ तीन ही लिखा होता, तो आप समझिएगा चार, और मान लीजिए अगर चार में यहां लिखा होता तो चार डायरेक्टली एक्सेस आके किया होता कहां पे, थर्ड ब्लॉक पे, तो थ्री को कोई एंट्री नहीं मिली होती, because तीन पहली बार कहां आया, पहली ब्लॉक में आया, तो पहले ब्लॉक के बेस को एंट्री मिल गई होती। और क्योंकि हम मान रहे हैं कि ब्लॉक सीक्वेंस में लिखे हुए हैं तो पहले ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक तक पहुंचना कोई मुश्किल काम नहीं है, तो बाकी की फाइल आप एक्सेस कर सकते हैं। तो अगेन अगेन कंक्लूजन क्या निकला स्टोरी का कि इंडेक्स फाइल के अंदर यहां पर कितनी एंट्री होने वाली है दोस्तों, तो इसका जवाब क्या है कि जितनी भी वैल्यूज होंगी हर एक यूनिक वैल्यू के लिए एंट्री मिलेगी इंडेक्स फाइल में, चाहे वो वैल्यू सौ बार आए चाहे वो वैल्यू एक बार आए, एंट्री सिर्फ एक ही बार मिलेगी। ठीक, तो एक मजेदार और कंफ्यूजिंग करने वाली बात क्या है कि क्या ये एग्जाम्पल है स्पार्स इंडेक्सिंग का कि डेंस इंडेक्सिंग का। अब देखिए एक्चुअली यहाँ दोनों की डेफिनेशन सेटिस्फाई होती है दोस्तों। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, देखिए what is इसका थोड़ा सा डिस्कशन हमने प्रीवियस वीडियो में किया है, आप वहां जाके एक बार दोबारा रेफर कर सकते हैं। तो अभी यहां समझिएगा स्पार्स इंडेक्सिंग क्या होता है। अगर मेन फाइल के हर एक रिकॉर्ड को हर एक रिकॉर्ड को एंट्री ना मिले इंडेक्स फाइल में आने के लिए तो उसको स्पार्स इंडेक्सिंग बोलते हैं। और क्या यहां पर ऐसा हो रहा है? जी बेशक यहां पर ऐसा हो रहा है। आप देख सकते हैं कि हर फाइल को एंट्री नहीं मिल रही है कहां पे, इंडेक्स फाइल पे। तो ये एक बहुत ही असाधारण सा उदाहरण है किसका, स्पार्स इंडेक्सिंग का। बट एक बात और इंपॉर्टेंट है, डेंस इंडेक्सिंग की बात करें तो what is dense indexing? Dense indexing में बोलते हैं कि जो भी एट्रीब्यूट है, वेदर it is की और नॉन की, अगर हर वैल्यू को एंट्री मिले इंडेक्स फाइल में तो it is example of dense indexing. और मजे की बात है कि ये वो कंडीशन भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर जितने भी वैल्यूज हमने यूज की हर वैल्यू को एंट्री मिली है इंडेक्स फाइल में, तो ये स्पार्स और डेंस दोनों की कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है। स्पार्स क्यों? Because her record को एंट्री नहीं मिली है। ध्यान दीजिएगा, मेन फाइल की हर रिकॉर्ड को एंट्री नहीं मिली है कहां, इंडेक्स फाइल में। डेंस क्यों? क्योंकि जितने भी वैल्यूज हैं हर वैल्यू को मैंने जरूर एंट्री दी है। तो ये एग्जांपल है स्पार्स और डेंस दोनों का। और आखिरी सवाल जो जिसमें न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ सकता है वो क्या, या आना चाहिए वो क्या, कि भाई इंडेक्स फाइल में टोटल कितने ब्लॉक्स होंगे। तो देखिए एक यही रीजन है कि आज तक मैंने आ, कभी भी गेट में एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं देखा clustered indexing पे। इसका रीजन क्या है? देखिए नंबर ऑफ एंट्रीज जो है इंडेक्स फाइल में वो एक्चुअली डिपेंड करेंगे कि यूनिक वैल्यू कितनी है। अब यूनिक वैल्यू एक्चुअली डिपेंड करता है कि कंटेंट कितना है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे ये बोल सकता हूं क्या कि अगर मेरे पास सौ रिकॉर्ड्स हैं, ध्यान से समझिएगा, सौ रिकॉर्ड्स हैं मेन फाइल में, तो इंडेक्स फाइल में कितनी एंट्री होंगी, ऐसा बताना प्राइमरी इंडेक्सिंग में तो संभव है। वो क्यों? Because blocking factor के अकॉर्डिंग आप निकाल सकते हैं कि मेन फाइल कितने ब्लॉक्स लेगी और हर ब्लॉक के लिए हम एक सब एंट्री यहां करा देंगे। बट अगर मैं बोलता हूं कि हंड्रेड एंट्रीज हैं क्लस्टर्ड के केस में, तो समझिएगा कि हो सकता है हंड्रेड की हंड्रेड डिफरेंट हो और हो सकता है कि हंड्रेड की हंड्रेड सेम हो। तो ये बताना पर्याप्त काफी नहीं है कि मेन फाइल में कितनी एंट्री है, मुझे क्या भी बताना पड़ेगा कि एक्चुअली कितनी यूनिक एंट्रीज हैं। आप समझिएगा एग्जाम में हंड्रेड एंट्रीज के साथ टेबल तो आपको दे नहीं सकते हैं। तो अब अगर वो क्वेश्चन देता है तो उसको ये भी बताना पड़ता है कि कितनी एंट्रीज हैं। अब अगर वो ये बता देगा आपको कि कितनी यूनिक वैल्यूज और इंडेक्स फाइल में कितनी एंट्रीज है तो सवाल ही नहीं रह जाता, इसको फिर कोई भी सॉल्व कर सकता है। और अगर ये नहीं बताएगा तो ये क्वेश्चन सॉल्व किया नहीं जा सकता। मुझे लगा आपको बात समझ आ रही होगी। तो समझिएगा इस बात की बहुत बहुत ही रेयर पॉसिबिलिटी है, बहुत कम संभावना है कि आपसे इंडेक्स फाइल पर कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे। ठीक है, आखिरी सवाल अगेन, अगर इंडेक्स फाइल के थ्रू हम एक्सेस करेंगे मेन फाइल को, तो कितना ब्लॉक एक्सेस लगने वाला है? तो अगेन आंसर सेम है। तो मैं मान लेता हूं कि अगर number of block acquired by the index file is n, तो अगर हम मान लें कि इंडेक्स फाइल में टोटल कितने ब्लॉक्स लगे हैं n, तो आप समझ सकते हैं कि इंडेक्स फाइल सॉर्टेड है कि अनसॉर्टेड है। जी हमेशा सॉर्टेड होती है। तो इंडेक्स फाइल पे आप हमेशा क्या लगा सकते हो, लॉग सर्च। तो लॉग बेस्ड टू सर्च हम लगाते हैं। और आप भली बात इस बात को जानते हो कि प्लस वन क्यों किया है, रीजन बीइंग कि जो ब्लॉक पॉइंटर है अभी लॉग बेस टू एन जो सर्च हमने खर्चा किया वो सिर्फ इंडेक्स फाइल का करेक्ट पेज ढूंढने के लिए किया। बट अभी एक एक्सेस आपको और करना है, because index file से आपको एड्रेस मिलने वाला है मेरे दोस्त, जिस एड्रेस को यूज करके आप कहां पहुंचने वाले हैं, मेन फाइल तक। तो प्लस वन एक्सेस उसके लिए। और ध्यान दीजिएगा यहां पर मैंने इक्वल टू नहीं ग्रेटर देन इक्वल टू रखा है, वो क्यों, जैसा आपको बता रहा था एक वर्स्ट सिनेरियो मानिए कि सारी की सारी वैल्यू सेम है, उस केस में हम आपको log base two n plus one से किस ब्लॉक तक पहुंचाएंगे, उस ब्लॉक तक पहुंचाएंगे जिसमें वो वैल्यू पहली बार आ रहा है। बट हो सकता है आपको उसके नीचे भी जाना पड़े। तो मान लीजिए कि पहले ब्लॉक एक्सेस के बाद हमने आपको थ्री तक पहुंचा दिया, लेकिन फिर उससे अगले ब्लॉक तक नो, वो जाहिर सी बात है कि आसान है क्योंकि सीक्वेंस में लिखा हुआ है, बट अगले ब्लॉक तक आपको खुद जाना पड़ेगा, हो सकता है उसके अगले ब्लॉक तक भी जाना पड़े, तो वैल्यू ग्रेटर देन है। तो I hope clustered indexing का बेसिक कंसेप्ट अभी आपको क्लियर हुआ है। न्यूमेरिकल लॉजिक पे कंसेप्चुअली भी clustered indexing practically of course important है, but exam point of view से इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। बट फिर भी आप एक बात ध्यान रखिएगा, final point, main file sorted but on non key attribute. ठीक, तो अभी अगली वीडियो में हम फाइनली डिस्कस करते हैं सेकेंडरी इंडेक्सिंग, because अभी तक जो भी दो इंडेक्सिंग हमने डिस्कस की है, जी हाँ, प्राइमरी और क्लस्टर्ड, वो दोनों की दोनों सिर्फ एक ही कंडीशन पे काम कर सकती हैं जिसमें हमारा मेन फाइल सॉर्टेड हो। बट आप समझिए हमेशा मेन फाइल सॉर्टेड हो ऐसा जरूरी नहीं है। तो चलिए अगली वीडियो में एक बार समझेंगे कि सेकेंडरी इंडेक्सिंग कैसे काम करता है, जहां पर मेन फाइल हमारा क्या होगा, अनसॉर्टेड। धन्यवाद।